Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर फाइव 8th class की है बेटा, इंग्लिश में, EnglishSubject की आपकी, ठीक है। तो दोनों के लिए इंग्लिश मीडियम हो या हिंदी मीडियम हो, जिसमें बेटा हमारा चैप्टर कंटिन्यू चल रहा है पार्ट टू से, जो कि क्या है, सुनामी का, ठीक है। इसमें आज हम और आगे कंटिन्यू पढ़ेंगे और भी न्यू न्यू चीज़ें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। इसमें आपको एक पॉइंट पर एक क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। Given below are some pictures of safety drill, ठीक है। तो सेफ्टी ड्रिल्स के बारे में बेटा आपने सुना होगा अपने स्कूल्स के अंदर, कंडक्टेड इन स्कूल्स, जो कि कहाँ पर होती है, स्कूल्स के अंदर कंडक्ट कराई जाती हैं। Do you recall any training for the fire safety और earthquake safety held in your school. तो क्या बेटा आपको कोई ऐसी ट्रेनिंग याद है जो आपने की हो फायर की सेफ्टी से, मतलब कि जब कभी ऐसा खतरा आए तो हम उससे कैसे बच सकते हैं, उसकी प्रैक्टिस की जाती है स्कूल्स के अंदर, ठीक है। ऐसे ही अर्थक्वेक के लिए किस तरीके से बच सकते हैं हम स्कूल में, तो बेटा कई बार आपकी परफॉर्म की जाती है। जैसे तुम्हें देखा होगा स्कूल्स में बेल बजती है, तुम्हें बोला जाता है कि एक सायरन बजेगा, उसके बजते ही आपको अपनी क्लासेस से निकलना है बारी बारी से और बिना भगदड़ मचाए ईजीली जल्दबाजी, मतलब कि जल्दी से जल्दी आपको निकल के ग्राउंड में खुले में आना होता है। तो इस तरीके की आपने ज़रूर की होगी बेटा, ठीक है। राइट येस और no in the boxes below each picture. तो बेटा आपको जो भी इनमें से ट्रेनिंग आपने की है इन चारों में से, उन उनके आगे येस लिख देना है, बाकी के आगे नो लिख देना अगर आपने नहीं किया तो। तो बेटा फर्स्ट और सेकंड तो आपने ज़रूर की होगी, तो इनमें तो आप येस लिख ही दोगे। अगर नहीं किया कोई बच्चा ऐसा हो, हो सकता है वो एबसेंट रहा हो उस दिन जिस दिन स्कूल में ये ड्रिल्स हुई हो, तो आप यहाँ पर नो लिख दोगे, और अगर देखी है तो आप येस लिख दोगे, ठीक है। और जैसे बेटा मतलब कि अगर कोई अर्थक्वेक आ जाए तो उससे कैसा बचा जाए, इसके लिए यहाँ पर आप येस लिख सकते हो। फिर जो ये थर्ड है इसमें क्या किया जाता है, जैसे कोई अर्थक्वेक आया तो उससे बचोगे तो टेबल के नीचे आपको किस तरीके से जाना है, किस तरीके से उसको कवर करना है, होल्ड ऑन करना है, या फिर फायर है तो उसको कैसे बुझाना है, आग लगी है, तो इन सब के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर ऑप्शन लिखना है। तो ये दो तो मेरे हिसाब से सबने की होंगी, इन दोनों में से जिसने की हो वो येस लगा देना, बाकी इसको नो कर देना, ठीक है। बी जो है आपका उसमें क्या है, here is another story from Thailand. तो एक और बेटा स्टोरी है जो कि थाईलैंड से है। Tally Smith a British school girl है, जो कि एक ब्रिटिश में पढ़ती है लड़की, was able to, British school girl है, ठीक है, तो was able to save money, save many lives when the tsunami struck Phuket beach in the Thailand, ठीक है। तो बेटा जो ये लड़की है टैली स्मिथ जिसका नाम है, जो ब्रिटिश स्कूल के अंदर पढ़ती है, उसने क्या किया है, बहुतों की जान बचाई है सुनामी से, ठीक है। जैसे ही सुनामी आई थी फुकेट बीच पर, ठीक है, जो कि क्या है थाईलैंड के अंदर है। तो उसके बारे में स्टोरी के पढ़ते हैं आज क्या है।
कैसे इसने जान बचाई। Tilly Smith, a 10 years old school girl, her 7 years old sister and their parents, Penny and Colin Smith, were celebrating Christmas at a beach resort in southern Thailand. It was 26 December 2004। तो बेटा देखो यहाँ पर क्या है, जो टिली स्मिथ थी, टिली स्मिथ क्या है बेटा, दस दस साल की एक स्कूल की लड़की थी जिसका एक छोटा भाई था जो कि सात साल का था, और उसके पेरेंट्स थे जिसमें मदर का नाम पेनी था और माता फादर का नाम क्या था, कोलिन स्मिथ था, ठीक है। वो सब कहाँ पर गए थे, बीच पर गए थे थाईलैंड में, जो कि क्या था बेटा, सेलि-, क्रिसमस को सेलिब्रेट करने के लिए वहाँ पर गए थे। और उस दिन क्या था बेटा, 2004 था, मतलब कि साल 2004 था और 26 दिसंबर था, ठीक है। Deadly tsunami waves were already on their way, और जो डेडली सुनामी थी, मतलब बेटा बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बोल लो आप उसको, वो सुनामी उनके रास्ते में थी already. The water was swelling and kept coming in, और जो वाटर था बेटा वो क्या था, स्वेलिंग मतलब कि एक तरीके से क्या होता है, बढ़ना, ठीक है, एक तरफ बढ़ जाना और एक तरफ घट जाना, इस तरीके से उसमें हो रहा था। और केप्ट कमिंग इन, और उनकी तरफ आ रहा था, ठीक है। पेनी स्मिथ रिमेंबर्ड, तो पेनी स्मिथ को क्या हुआ बेटा, याद आया, the beach was getting smaller and smaller. तो पेनी स्मिथ थी जो, उसने याद किया कि जो बीच था वो क्या था, बार बार घट रहा था, उसका जो पानी है वो छोटा कम होता जा रहा था बार बार। I didn't know what was happening, मुझे नहीं पता था ये क्या हो रहा था, ठीक है। But Tilly Tilly Smith sensed that something was wrong, लेकिन जो टिली स्मिथ थी बेटा, वो लड़की थी दस साल की, उसको ये मतलब कि कुछ ना कुछ वो समझ गई कि कुछ ना कुछ ग-, गड़बड़ होने वाली है बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। एक होता है ना, एक इंट्यूशन सी हो जाती है, तो वो उसको हो गई थी। Her mind kept going back to the geography lesson she has taken in the England just two weeks before she flew out to the Thailand with her family, ठीक है। तो उसका माइंड बेटा कहाँ पर गया, जो उसने अपने स्कूल में ज्योग्राफी के लेसन में पढ़ा था, वहाँ पर उसका तुरंत दिमाग गया। She had taken in the England, जो कि उसने अपने इंग्लैंड में लिया था स्कूल में, ठीक है। और दो हफ्ते पहले ही पढ़ा था जब वो थाईलैंड के लिए यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ आई थी उससे पहले, ठीक है। Tilly saw the, Tilly saw the sea slowly rise, उसने देखा कि जो सी है, समुद्र है, वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। स्टार्ट टू फॉर्म बबल्स, और उसमें क्या है, बुलबुले उठ रहे हैं, ठीक है। एंड फॉर्म वर्लपूल, और वो भंवर बना रहा है। बेटा भंवर क्या होता है, जिसके बीच में खाली जगह होती है और चारों तरफ से गोल गोल होता है वो, ठीक है। Her geography teacher had shown her class the video, जो उसकी ज्योग्राफी टीचर थी बेटा, उसने उनको वीडियो दिखाई थी क्लास के अंदर। And told them the tsunami can be caused by earthquake, volcanoes and landslide. और उसकी टीचर्स ने बताया था बेटा, उनके टीचर ने बताया था कि जो सुनामी होती है वो किस तरीके से आती है, किस कारण से आती है, जब समुद्र के अंदर अर्थक्वेक आया हो बेटा, या वोल्केनोज आए हो, या फिर लैंडस्लाइड हुआ हो, ठीक है। Tilly started to scream at her family to get off the beach. जो टिली थी बेटा, एकदम से वो क्या करती है, चिल्लाना शुरू कर देती है अपनी फैमिली के ऊपर, या कह लो ज़ोर ज़ोर से चीखना शुरू कर देती है, किस लिए कि बीच से दूर हो जाओ, ठीक है। She talked about her she talked about an earthquake under the sea. उसने क्या कहा, समुद्र के अंदर एक अर्थक्वेक आने की बात कही, ठीक है।
और फिर क्या, कहाँ पर थे बेटा, कही, ठीक है। सैड हर मदर पेनी, उसकी माता ने कहा, and I didn't know what a tsunami was, और मैं नहीं जानती थी ये सुनामी क्या है। But seeing my daughter so frightened, लेकिन अपनी मतलब कि बेटी को इस तरीके से घबराया हुआ देखकर, I thought something serious must be going on, तो कुछ ना कुछ मतलब कि सीरियस ही घटित होने वाला है, वो ऐसा समझ गई। Tilly's parents took her and her sister away from the beach to the hotel. तो बेटा जो टिली के पेरेंट थे उन्होंने क्या किया, वो उनकी सिस्टर को और उसको बीच से होटल पर ले आए, ठीक है, वहाँ से। A number of other tourist also left the beach with them, और जो अदर्स मतलब कि टूरिस्ट थे बेटा वो भी, उन्होंने भी बीच को छोड़ दिया था ये सब सुन के। Then it was as if the entire sea had come out after them. तो जब ही उन्होंने क्या देखा कि जो पूरा का पूरा समुद्र था वो ऐसे लग रहा था जैसे उनके पीछे आ गया हो, ठीक है, बाहर आ गया हो। I was screaming, और मैं चिल्लाई, मतलब कि मैं चिल्लाने लगी, रन, भागो। The family took refuge in the third floor of the hotel. और जो क्या नाम है उनकी फैमिली थी उन्होंने शरण ली, रिफ्यूज का मतलब होता है बेटा शरण लेना, तो उन्होंने होटल में तीसरे फ्लोर पर शरण ली, ठीक है। If they had stayed on the beach, और अगर वो मतलब बीच पर ही रुके होते इस टाइम पर, they would not have been alive, तो वो अभी तक जिंदा नहीं बच पाते। The Smiths later met other tourist who had lost entire families. उसके बाद जो स्मिथ थे, उसके फादर थे, वो बाद में काफ़ी ऐसे टूरिस्ट से मिले जो अपनी पूरी की पूरी फैमिली को खो चुके थे, ठीक है, सुनामी की वजह से। Thanks to Tilly and her geography lesson, तो सभी क्या कर रहे थे, टिली का धन्यवाद कर रहे थे और उसके ज्योग्राफी लेसन का। They had been forewarned, जिसने उनको क्या किया, पहले से ही सचेत कर दिया इस सुनामी के बारे में। Tilly's went back to her school in England, और टिली ने क्या किया बेटा, जब वो अपनी स्कूल में वापस गई इंग्लैंड में, and told her classmate her terrifying tale, और फिर उसने अपनी ये भयावह सो मतलब कि स्टोरी का हो, कहानी का हो, टेल का मतलब है बेटा स्टोरी, ठीक है, तो उसने ये कहानी अपने क्लासमेट फ्रेंड्स को सबको सुनाई, ओके। तो ये थी बेटा, और इस तरीके से उसने जान बचाई। तो इसलिए हम जो भी पढ़ते हैं हमें उसको ध्यान से पढ़ना चाहिए, ठीक है, ताकि क्या हो, हमें आगे इस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन हो, कभी भी कुछ ऐसा होने वाला है तो हमें पहले से ही पता होगा तो हम अच्छे से कर पाएंगे उसको, ठीक है। अब इसके कुछ क्वेश्चन आंसर करते हैं। Now answer the following questions by choosing the correct option. First है why did why did Tilly family come to Thailand. तो बेटा जो उनकी मतलब कि टिलीज़ की फैमिली थी वो थाईलैंड क्यों आई थी, तो क्यों आई थी बेटा, to celebrate her sister's birthday, नहीं, टू सेलिब्रेट क्रिसमस, तो बेटा यस ये है इसका ऑप्शन, फर्स्ट वाला गलत है। सेकंड क्या है, where did the Smith family and others on the beach go to escape from the tsunami. तो जो उसकी टिलीज़ की फैमिली थी बेटा, स्मिथ की फैमिली थी और बाकी जो बीच पर थे वो अपने आप को बचाने के लिए सुनामी से कहाँ पर गए थे, to the third floor of the hotel, ठीक है। तो ये था बेटा, यहाँ पे ये सेकंड इसका गलत है क्योंकि वो तीसरे फ्लोर पर गए थे होटल के।
फिर बेटा थर्ड है, Tilly save many lives because she remembered her geography lesson. तो उसने काफ़ी की जान बचाई टिली ने बेटा, और क्यों? क्योंकि उसको ज्योग्राफी का लेसन याद था अपना, ठीक है। Fill in the blanks with the word with what she learn in her geography class. तो बेटा अब आपको नीचे भर ये फिल इन द ब्लैंक्स हैं जो इनको फिल करना है इस बेस पर कि उसने ज्योग्राफी लेसन में क्या क्या पढ़ा। तो फर्स्ट है tsunami can be caused by, तो जो बेटा सुनामी थी वो किसके द्वारा मतलब कि होती है अकर, तो एक तो अर्थक्वेक के अंदर की वजह से, वोल्केनो की वजह से, और दूसरा लैंडस्लाइड की वजह से, जो कि बेटा हमने यहाँ पर पढ़ा था। आप ये लिख दोगे फर्स्ट में ये, सेकंड में ये और थर्ड में ये, ठीक है। उसके बाद बेटा सेकंड क्या है, द बीच वाज गेटिंग, तो जो बीच था बेटा वो कैसा होता जा, जा रहा था, छोटा होता जा रहा था, स्मॉलर एंड स्मॉलर। तो ये रहा बेटा the beach was getting smaller and smaller, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है बेटा कि the Tilly saw the Tilly saw the sea slowly dash and start to dash bubble and foam dash, ठीक है। तो क्या है बेटा, वो क्या करता है, धीरे धीरे राइज होना स्टार्ट होता है और फोम करना स्टार्ट करता है, बबल। तो पहले वाले में आएगा राइज, दूसरे वाले में आएगा फोम, ये एफ ओ ए एम, ठीक है, फोम, झाग बनाने और बबल बनाने स्टार्ट कर देता है। और थर्ड वाले में क्या आएगा बेटा, वर्लपूल, भंवर बनाने स्टार्ट कर देता है, ठीक है। मैं आपको दिखाऊंगी भी, टेंशन मतलब कुछ को राइटिंग समझ नहीं आती बेटा, तो देखो यहाँ पर है ये, यहाँ से लिख लेना। स्लोली राइज, तो राइज वर्ड आएगा, स्टार्ट टू लिखा हुआ है, फोम वर्ड आएगा, बबल एंड फोम वर्लपूल ये आएगा, ठीक है। तो ये आपको लिख देना है वहाँ पर। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, और इससे हमें क्या सीख मिलती है कि हमें जो भी पढ़ाया जाता है हमें उसको ध्यान से पढ़ना चाहिए, ताकि हमारे वो आगे लाइफ में कुछ ऐसा होता है तो हम उससे सीख सके और उससे बच सके, अपना बचाव कर सके और बाकी का भी, ठीक है। तो इस वीडियो में बेटा इतना ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.